हेलो गाईज, नेक्स एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लों मीट्रिंग को सब्सक्राइब करते हैं, इसलम अपनी एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, यो हैंग और मुरान के दर्मिया मुकाबला स्टार्ट हो जाता है डंबलिंग खाने का, जब दोना एक दूसरी के दफ वो कभी भी इन गंदी चीज़ों को हाथ नहीं लगाता पर यूहांग भी आगे से कह देता है कि कोई बात नहीं तो शाओधी की मॉम टैडिशन के बारे में बताएं लगती है कि जसके पास भी कोई ना वो एक विश कर सकता है और उसकी विश को पूरा भी किया जाएगा यू यूहांग के लगते है कि मुझे लूयान ने बताया था कि यह मूवी काफी अठ्छी है तो मैं इसलिए तुम्हें यहां पर ले आया शाओधी कहती कि क्या तुम्हें डरनी लगेगा यहां पर काफी अंदेरा हो जाना है ना मूवी के टाइम पर यूहांग उसको एक चीज लगते हैं कि मैं तुम्हें लिटर स्टार के बारे में पताना चाहता हूं कुछ शाओधी कहीं लगते हैं कि तुम्हें लिटर स्टार को टूडने में काफी साल लगा दिये हैं इसलिए मैं तुम्हारे दिल में उसके लिए बहुत वैल्यू है और मेरे लिए इतना ही कहने लगते हैं तो यूहेंग तक पकर लेता है और किया लगता है कि तुम मेरे लिए बहुत इंपोर्टेंट हो एक आदाय। साल साल का यूहेंग था ना उसके लिए सब्सक्राइब यूहेंग लिए शाओडी है और वो अब शाओडी को अपने से दूर नहीं करना चाहता शाओधी कहीं लगती है कि पर तुम अब ऐसा क्यों कह रहे हो यो हैं कहीं लगते है कि ताकि तुम कुछ खलत ना समझो मेरे लिए अब जो भी हो ना वो तुम ही हो प्लीज अब मुझे छोड़ कर मत जाना तो शाओधी कहीं लगती है कि अगर मैं तुम्हें छोड़ कर चलीगी ना तो पीछे से तुम्हारी परटेक्ट कौन करेगा यो हैं कहीं लगते है कि तुम ना बस मुझे छोड़ कर जाना पता नहीं मेरा क्या होगा शौदी कहती किसने का मैं तुम्हें छोड़ कर जा रही हूँ यू हैंग कहीं लगते है कि इसका मतब तुमने मुझे माफ कर दिया शौदी कहीं लगती कि हाँ यू हैंग अपने हैंड को उपर करते है कि पिंकी प्रॉमिस करो जैसे शाओधी उसके सथ पिंकी प्रामिस करने लगती है इतने में मुवी स्टार्ट हो जाती है वैसे ही यू हैंग मुवी के स्टार्ट होने पर डर जाता है शाओधी कहीं लगती है कि ये तो बस मुवी की स्टार्टिंग थी और यू हैंग को अपने साथ बिठा लेती है औ के लगता है कि नीनी ये मैंने खुझ सीखा है और यहीं सख्ले सिल्ड में दिखा जाता है। यू हैंग तोनों मिलकर कठै MONS ड्रोसरी करने के लिए आये होते है हर बात मैं को कारा होता है कि तुम को Ferrara को यह वली-वली चीज को देखो इस समय यू undermine शाओधी के बहुत ज़दा close आ जाता है शाओधी भी यो हैंग को देखने लगती दोनों एक दूसरे को ज़द देखने लगते हैं तो यो हैंग जल्दी से पीछे अर्चाता है कि मैं आगे इसके payment करवाखी आता हूँ और फिर दोनों जब घर आते हैं तो देखते हैं कि उसक हैंग को भी कहती कि आजो घर चले और घर जाकर जब शाओधी डाइनिंग टेपल पर बैटी होते हैं तो बस यो हैंग को ही देखे जारी होती है पी शाओधी की मॉम जब आकर बैट जाती है तो यो हैंग करने लगता है कि क्या थोड़ टाइम के लिए और नहीं यहां पर रुख सकती पर इसकी मॉम कहते हैं कि नहीं नहीं मैं नहीं रुख सकती अब तो हम फैमली है ना मैं फिर कभी आकर मिल लूँगी पर खाना खाने के बाद शाओधी की मॉम जब जाने लगती है तो यो हैंग को बाते वगरा समझा रही होती है बहुत से अड़्वाइस दे होती है पर शाओधी तो बस अपनी मॉम को देख रही होती कि मॉम उससे कब बात करेंगी यो हैंग से बात करने के बाद उसकी मॉम कार में बैटकर जाने लगते तो शाओधी जल्दी से अपनी मॉम को जागर बुलाने लगती है पर उसकी मॉम कार का शिशा नीचे करके पस पीछे से तो यहां पीछे से तो यूहांग क अपना रास्ता ही चेंज़ कर लेता है वापिस-कर चाने लगता है यहांग के पास आती है यो हैंग करेंग लगता है कि मुझे दुबारा से डंपलिंग खाने है शौदी कहती है कि मैं तुम्हें बना दूँगी पर यो हैंग करेंग लगता है कि तुम्हारे हाथ के नहीं तुम्हारी माम के हाथ के खाने है शौदी उसकी ये वाली बास उनका कहने लगती है कि तुम तो मेरे मॉम के बनाएंवे सारे डंपिलिंग खा चुके हो पपी भी यह हैंगे करके चला जाता है कि मुझे बस तुमारी मॉम के हाथ के खाने है इतने में पीछे से शाओधी को भी एक मेसिच आ जाता है जो उसकी मॉम उसके बैंक में काफी ज़दा पैसे ट्रांसफर करके गई थे यह देखकर तो श Lamborghini खोश हो जाती है और मुरान टिखाए जाता मुरान के पस और आई होती है मुरान ने तो यह सोचा होता है कि वह काफी समझारी होती होती है उसको कास में के साथ होती है लिए उसको जाते हुवे एक मेडिसन देथा जो गाती है कि तुम्हें कै लगता है मैं जबा खाती हूँ लिय। कहते हैं कि ना ली ना तो तुम गंजे हो जाओगे लिय। कहें लगते हैं कि नी मैं तो ट्रेइनिंग के बाद सो जाता हूँ बिंग कहते हैं कि मुझे बता है तुम कितना सोते हो तो लियोयान कहते हैं कि तुम मैं कैसे बता है वो कहते हैं कि बस मुझे बता है न यह कहका जाले लगती है तो लियोयान पीट से पीछे से बिंग को पकड़ लेता है कि मुझे लग रहा है कि तुमने मेरे पीछे किसी को लगाया हुआ है और वो एक लड़के के नाम भी लेता है तो बिंग कहने लगता है कि नी वो तो हम एक गेम खेर रहे हैं तो लुयान कहने लगता है कि नहीं मैं उठा लूंगा और जब बिंग लुयान के बैक पर आती है तो उसको लग पता जाता है इ स्कोश पर लेसे के जाता है मुशन नहय। यू हैंग कहने लगता है कि मुझे बताओ ना प्यार के लिए लड़किया क्या देखती है लड़के में क्या होना चाहिए लो यान उसको पूरी हिस्ट्री समझाने लगता है कि लड़किया हैंडसम देखती हैं स्वीट देखती हैं पैसे वाला देखती हैं इस तरह और भी ब बनाया किया तुम आकर उसको टेस्ट करोगी पर शाषी कहती कि तुमने बनाया है वह अभी मेरे पर टाइम नहीं है बाद में आती हूँ तुम जा कर खा लो, यूहेंग नहीं जाता भलकि यूहेंग को लियूयान की बात याद आती है कि तुमने स्वीट रहना है तो वो शावधी के पास पहुंग जाता है और जाकर शावधी का हथपकर के कह़े लगते है के शावधी प्लीज आ जो ना बाहिर आ जो शावधी उसे ऐसे धेखा कह़े लगती है कि क्या तुम्हें बुखारतों नहीं हो गया मैं क्यों नहीं आऊंगी जब दोनों खाने के टेबल पर बैट जाते हैं शाओदी तो देख रही होती है कि यह तो बाहिश से मंगवाया वह खाना है फिर यूहेंग को लियूयान के एक दूसरी बात याद आती है कि लड़की को अपने कोई ना कोई ऐसी चीस देनी चाहिए गिफ्ट देना चाहिए तो यूहेंग कहते है कि शाओदी को गिफ्ट लेना पुसंद नहीं है तो यूहेंग भी शाओदी को अपना क्रेडिट कार्ड दे देता है और कहते है कि तुम तितना यूज़ करना चाहती हो कर सकती हो शाओदी कहें लगती कि यह क्या तुमने नह लेना तो मैं ले लेता हूँ पर शाओधी जल्दी से उस काड को पकड़ लेती है और यहीं लगती कि मैंने क्यों ने लेना मैं ले लेती हूँ और यहीं पर हमारी एपिसोड भी खतब हो जाती है वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना